दोस्तों आज ये वीडियो सभी rabbit लवर भाई बहन के लिए बहुत ही ज़रूरी है और ये बहुत खास होने वाला है, जिसे सभी rabbit लवर को देखना बहुत ही ज़रूरी है। दोस्तों मुझे एक comment आया हुआ है जैसे user L Q five F D, इनका कहना है कि सर मेरे rabbit के पेट के स्किन में एक पानी के गांठ सी हुई है, क्या वो rabbit के पेट का हिस्सा है कि कोई बीमारी है? Please reply Sunday comment box. तो गाइस आज हम लोग इसी महत्वपूर्ण टॉपिक पर चर्चा करने वाले हैं कि खरगोश को बिना किसी के एडवाइस का वेट किए हमें तुरंत कब और क्यों किसी डॉक्टर के पास ले जाना जरूरी होता है और डॉक्टर के पास ना ले जाने पर खरगोश के जान जाने का खतरा भी बढ़ जाता है। तो गाइस अगर आप भी एक पेट rabbit लवर हैं और अपने खरगोश से प्यार करते हैं तो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आर के मौर्य और आप देख रहे हैं RK pet rabbit and animals. दोस्तों आप सभी का हमारे YouTube चैनल पर मेरे दिल से हार्दिक स्वागत है। गाइस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर कर लीजिए, जिससे हमारे वीडियो की हर अपडेट आपको सबसे पहले मिलती रहे। क्योंकि गाइस मैं खरगोश से संबंधित वीडियोज ही बनाता हूं और खरगोश के प्रॉब्लम्स के बारे में कुछ न कुछ नया सोल्यूशन देता रहता हूं। तो चलिए गाइस ज्यादा बातें ना करते हुए सीधा मेन मुद्दे पर आते हैं और आज की वीडियो शुरू करते हैं। गाइस आज हम लोग rabbit के बारे में कुछ बहुत ही महत्वपूर्ण चीजें जानने वाले हैं, जिसे अगर आप लोग गौर से सुन लेते हैं और इस वीडियो को पूरा देख लेते हैं तब आप काफी हद तक अपने rabbit को होने वाली काफी प्रॉब्लम और मरने से इजीली बचा पाएंगे। आइए उन कुछ जरूरी बातों को जान लेते हैं। गाइस जब भी खरगोश खाना पीना बिल्कुल छोड़ दे और एक कोने में सुस्त होकर बैठा रहे तब आप कभी भी किसी के एडवाइस का वेट ना करें और तुरंत उसे अपने किसी भी नजदीकी डॉक्टर के पास ले जाकर उसका ट्रीटमेंट करवाएं, क्योंकि अगर आप किसी के एडवाइस का वेट करेंगे तब हो सकता है कि वो रिप्लाई जल्दबाजी में ना दे पाए। इससे देर हो जाने पर और लापरवाही हो जाने पर आपके rabbit की जान जाने का भी खतरा बढ़ सकता है। और अगर आपके rabbit की पूरी बॉडी में कहीं बड़ा सा गांठ या गिल्टी कोई भी ऐसी चीज उभरती हुई नजर आए जो आपको ठीक ना लगे, तब आप अपने rabbit को अपने आसपास के किसी भी डॉक्टर के पास ले जाकर तुरंत उसका ट्रीटमेंट डॉक्टर की सलाह से करवाने की कोशिश करें, क्योंकि गाइस बिना देखे कोई भी इलाज जल्दबाजी में आपको नहीं बता सकता है और ना ही आपको उसका सोल्यूशन दे सकता है। और ऐसे में आपको अगर जरा भी देर हो गई या लापरवाही हो गई तब आपके rabbit की जान भी जा सकती है। और आप हमेशा rabbit अडॉप्ट करने से पहले खरगोश के बारे में कुछ ना कुछ नॉलेज इकट्ठा कर लें, जिससे आपको अपने rabbit को मैनेज करने में कभी भी दिक्कत ना हो। और गाइस जब भी आपके खरगोश के ऊपर किसी भी शिकारी जानवर का हमला हो जाए और आपका rabbit घायल हो जाए तब सबसे पहले आप तुरंत उसे किसी डॉक्टर के पास ले जाएं और उसके घाव वगैरह का ट्रीटमेंट करें। और घरेलू इलाज करने की कोशिश तभी करें जब चोट या घाव बिल्कुल हल्का हो और बहुत ज़्यादा घायल अवस्था में आप कभी भी किसी के एडवाइस का वेट ना करें, किसी के रिप्लाई का वेट ना करें, क्योंकि बिना देखे कोई भी एडवाइस दे सकता है, लेकिन सही जानकारी वही दे पाएगा जो rabbit के पास होगा, जो उसकी अच्छे तरीके से देखभाल कर सकेगा और उसकी जांच करेगा। और उसके लिए आपको किसी डॉक्टर के पास होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि डॉक्टर ही ऐसा है जो अपनी आंखों के सामने देखकर खरगोश को क्या प्रॉब्लम हुई है पता कर सकता है और वो तत्काल में उसका ट्रीटमेंट भी कर सकता है। और गाइज आप अपने घायल खरगोश को ज़्यादा से ज़्यादा टाइम देने की पूरी कोशिश करें।
और याद रखें कि आपका rabbit बहुत ज़्यादा डरने ना पाए, उसके अंदर के डर को आप हमेशा निकालने की कोशिश करें, वरना उसे डिप्रेस्ड होकर मरने से बचाना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि अगर किसी शिकारी जानवर का हमला khargosh के ऊपर हो जाता है तब चाहे उसे चोट चपेट लगा हो या ना लगा हो, बट वो बहुत ज़्यादा अंदर से डर जाते हैं और उसी डर को निकालना बहुत जरूरी होता है। चोट चपेट के घाव से कहीं ज़्यादा खतरनाक होता है। और गाइज आप हमेशा अपने khargosh को अच्छी डाइट दें, उसे कभी भी ह्यूमन फूड वगैरह ना खिलाएं। ये सब ये सब चीज़ें खिलाने से बचें, वरना आपको doctor के पास आपके प्यारे बेबी बनी को वापस ले जाना पड़ सकता है। और अपने khargosh को doctor के पास ले जाने के बाद हमेशा उसे बार बार इंजेक्शन वगैरह ना लगवाएं, बहुत जरूरी होने पर ही ऐसा करें। और गाइज आप हमेशा अपने khargosh से अगर प्यार कर सकते हैं तभी उसे रखें, वरना उसे समय ज़्यादा ना दे पाने की कंडीशन में आप किसी और को दे दें, क्योंकि बेजुबान सिर्फ प्यार के ही भूखे होते हैं। और अगर वो ज़्यादा देर तक अकेले रहेंगे या आप उन्हें अपने से दूर रखेंगे तब वो बोर होकर डिप्रेस्ड हो सकते हैं। और गाइज मैं आप सभी को हमेशा यही कहूंगा कि आप अपने पेट rabbit से हमेशा प्यार करें, उसे खुश रखें। अगर आपका rabbit खुश रहेगा तो काफ़ी सारी बीमारियां उसके पास भी नहीं फटकेगी। बाकी गाइज आप सभी खुद ही समझदार हैं। और रही बात doctor के पास ले जाने की, तो आप अपने आसपास के किसी भी doctor के पास अगर आपका rabbit अचानक से बीमार होता है तो ले जा सकते हैं, चाहे वो एनिमल doctor हो या इंसानों का doctor हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, बट आपको उसे doctor के पास ले ही जाना चाहिए। अगर आप लापरवाही करेंगे तो प्रॉब्लम हो सकता है। और गाइज वीडियो पसंद आने पर लाइक एवं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए गाइज मिलते हैं khargosh से संबंधित किसी और नई वीडियो में khargosh की किसी और नई समस्या पर बात करते हुए। तब तक के लिए जय हिंद।